और लूज मोशन एकदम पानी की तरह जब एंड में निकल जाएगा तो इसका मतलब होता है कि आपका जो मलाशय है वो पूरे तरीके से अब खाली हो चुका है। हेलो फैमिली, नमस्कार, मेरा नाम है रेशु और आप सबका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। एंड ये वीडियो आज का कसम से आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। जैसे कि आप सबके माइंड में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन रहता है, दूसरों की बातें सुनकर आप बहुत ज़्यादा टेंशन में आ जाते हैं। जैसे कि कई लोगों के मुंह से आपने कहते हुए सुना होगा कि जिन महिलाओं की normal delivery होती है तो normal delivery के टाइम पे कई महिलाओं की सुसु और पॉटी निकल जाती है, सुसु पॉटी मतलब पास हो जाती है। तो मतलब इस वीडियो में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको देने वाली हूँ, आपके मन में जो भी डाउट होते हैं वो ख़त्म करने वाली हूँ कि क्या सच में normal delivery के टाइम सुसु पॉटी निकल जाती है। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। अगर आपका भी नाइन मंथ लग गया है, आपकी भी डिलीवरी अब कभी भी होने वाली है, तो ये वीडियो आपको पूरा ज़रूर देखना चाहिए। अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए हैं, पहली बार आप मुझसे मिल रहे हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल ना भूलें और अपने फ्रेंड्स फैमिली में भी शेयर करें जिन महिलाओं की डिलीवरी आने वाले टाइम में होने वाली है, जिससे उनको भी हेल्प मिल सके। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं जल्दी से आज का इम्पोर्टेंट वीडियो। तो फ्रेंड, जैसे ही आपको लेबर पेन आया, आप हॉस्पिटल पहुंच गए। हॉस्पिटल में जाते ही डॉक्टर आपका सर्विक्स एग्जामिन करती है, मतलब प्राइवेट पार्ट का चेकअप करती है। अगर आपका सर्विक्स 10 सेंटीमीटर तक खुल चुका होता है तभी लेबर रूम में ले जाया जाता है। लेकिन उससे पहले आपके साथ normal delivery की कुछ तैयारियां भी होती हैं। कैसे होती हैं? जो फीमेल हॉस्पिटल स्टाफ होता है तो वो सबसे पहले आपके प्राइवेट पार्ट हेयर को रिमूव करते हैं, अगर आपने पहले से नहीं किए हैं तो, ठीक है, जिससे कि बालों की वजह से जब डिलीवरी हो तो बच्चे को कोई इन्फेक्शन ना हो जाए, इसीलिए पहले प्राइवेट पार्ट के हेयर को रिमूव किया जाता है। फिर उसके बाद एनएस में आपको एनीमा दिया जाता है। तो वो एनीमा देने के बाद फिर आपको बार बार टॉयलेट में जाना पड़ सकता है, क्योंकि एनीमा देने के बाद क्या होता है कि आपको लूज मोशन स्टार्ट हो जाते हैं, बार बार आपके पेट में मरोड़ होगी और बार बार आप टॉयलेट जाओगे, मतलब अब पॉटी पास करने जाओगे और लूज मोशन एकदम पानी की तरह जब एंड में निकल जाएगा तो इसका मतलब होता है कि आपका जो मलाशय है वो पूरे तरीके से अब खाली हो चुका है, मतलब अब चांसेस ही नहीं है कि अब आपको पॉटी पास हो। कितना भी आप पुश करो, कितना भी जोर लगाओ, पॉटी पास होने का सवाल ही पैदा नहीं होता है। तो इस बात की टेंशन बिल्कुल आप छोड़ दीजिए कि जब आप पुश करोगे normal delivery के टाइम पे तो पॉटी पास हो जाएगी। लेकिन हाँ, हो सकता है कि यूरिन पास हो जाए, तो उसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ना ही उसमें शर्म वाली बात है, क्योंकि आपको पता है कि normal delivery vaginal delivery होती है एंड वहाँ पे जो भी स्टाफ होता है वो फीमेल स्टाफ होता है, तो आपको इसमें घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। यूरिन पास हो जाता है, होने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, इससे कोई परेशानी नहीं होती है और ना ही आपको हेजिटेट होने की ज़रूरत, क्योंकि जब आप normal delivery चाह रहे हो तो शर्म को घर में ही छोड़ के आना पड़ता है। तो क्लियर हो गया ना आपका डाउट? तो अब आप इस डाउट में बिल्कुल नहीं रहेंगे, ठीक है, और ना ही फालतू की टेंशन लेंगे। और कमेंट्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा कि आपके मन में भी क्या ये डाउट था, तो चलिए फिर मिलती हूँ आप सबसे अगले वीडियो में। तब तक ऐसे ही मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए ReshusVlogs YouTube channel. Bye bye, thank you.